Hello guys welcome back to my YouTube channel. मैं हूं ashisheikh, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज हम करने वाले हैं Barbie makeup look create. मतलब कि हम ये शादी पे भी कर सकते हैं, अपनी बर्थडे पे भी कर सकते हैं। अगर कहीं पे ख़ास मौके पे अगर आप जा रहे हो, आपको चाहिए कि ऐसा लुक होना चाहिए तो आप वहाँ पे भी कर सकते हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ ये makeup लुक कैसा लग रहा है करने के बाद।
हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। तो सबसे पहले हम स्किन को मॉइस्चराइज़ कर लेंगे पूरे फेस को अच्छे तरीके से। इसके बाद हम यहाँ पर एक ब्रश की मदद से आईब्रो को फिल करेंगे। आप यहाँ पे पेंसिल भी यूज़ कर सकते हैं, आईब्रो पेंसिल जिससे हम आईब्रो को फिल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ब्रश की मदद से और ब्लैक eyeshadow की मदद से आईब्रो को अच्छे तरीके से फिल कर रही हूँ। मुझे लगता है कि ब्रश की मदद से ज़्यादा इजी रहता है और हमारा जो एंगल भी होता है वो भी परफेक्ट रहता है। आगे आपकी आपकी मर्ज़ी, आप कैसे करना चाहें। तो इसके बाद यहाँ पे मैंने अच्छे तरीके से इसे फिल कर ली थी और हम एक स्पूली की मदद से इसे कॉम भी कर लेंगे अच्छे तरीके से। यहाँ पे हमने स्पूली की मदद से अच्छे तरीके से कॉम कर लेना है। अगर कोई भी प्रोडक्ट लगा होगा तो वो रिमूव हो जाएगा, ज़्यादा एक्स्ट्रा लगा होता है ये रिमूव कर देता है और बिल्कुल ब्लेंड हो जाता है, जैसे आईब्रो हमारी नेचुरल है। और इसके बाद हम सेम आई दूसरी आईब्रो को फिल करें तो दूसरी आईब्रो को भी सेम ऐसे ही फिल करूँगी, आगे से थोड़े थोड़े से हल्के हल्के स्टैंड उठा के और उससे बिल्कुल आईब्रो के साथ मिक्स करूँगी, ब्लेंड कर दूँगी बिल्कुल और कॉम भी कर लूँगी। इसके बाद हम आईब्रो को नीट कर लेंगे। कंसीलर की मदद से आप फ्लैट ब्रश लेना है, फ्लैट ब्रश की मदद से हम यहाँ पे कंसील करेंगे आईब्रो को। तो यहाँ पे मैंने अच्छे तरीके से इसे कंसीलर की मदद से और ब्रश की मदद से अच्छे तरीके से नीट कर लिया। जैसे हमने इस आईब्रो को किया है, सेम दूसरी आईब्रो को भी ऐसे ही करेंगे। आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है, अगर ज़्यादा प्रोडक्ट लग भी जाए तो फ़िक्र करने की कोई बात नहीं है, हम पूरी आईलिड को भी इससे कवर कर लेंगे। तो जैसे हमने ये वाले लगाया, आप ब्रश की मदद से भी ब्लेंड कर सकते हैं, ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से भी। जो आपके पास छोटा वाला ब्यूटी ब्लेंडर है उसकी मदद से हम डैब डैब करके इसे सेट कर लेंगे। और अगर मैं फिर अगेन कह रही हूँ, अगर ज़्यादा प्रोडक्ट लग जाए तो उसे एक जगह ब्लेंड नहीं करना, आप पूरी आईलाइट पे भी इसे ब्लेंड कर सकते हो। और इसके बाद यहाँ पे मैंने अच्छे तरीके से इसे ब्लेंड कर लिया था, डैब डैब करके इसे सेट कर लिया। मुझे एंगल चाहिए था वहाँ पे मैंने टेप लगा ली थी और इसको अच्छे तरीके से एक ब्रश लेना है, ब्रश पे ब्लैक कलर लगाना है। ज़्यादा डार्क ब्लैक ब्लैक और लाइट ब्लैक को मिक्स करके यहाँ पे मैंने ब्लैक सा कलर क्रिएट किया है। और हमें यहाँ पे ज़्यादा डार्क भी नहीं रखना, ज़्यादा लाइट भी नहीं रखना। तो अच्छे तरीके से हम यहाँ पे इसे ब्लैक कलर को ब्लेंड करेंगे। इसके ऊपर जैसे मेरे ड्रेस के अंदर काम है गोल्डन कलर का, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इस पर गोल्डन का शिमर कलर का टच दूंगी। आपके पास कोई भी glitter कलर हो, अगर आपके ड्रेस के अंदर मैच हो तो इस अगर ऐसे आप लुक क्रिएट करोगे ना, बहुत ज़बरदस्त लगता है। पहले पूरी आईलाइट पे वो वाला कलर लगाओ जो आप जिस कलर का आपका ड्रेस है उसके ऊपर हल्का सा आपने जो उनसे आपके ड्रेस पे काम हुआ है उस कलर का glitter यूज़ कर लें तो बहुत ज़बरदस्त लगता है। इसके बाद हम ऊपर तक तो नहीं ब्लैक कलर लेके जा सकते, इसलिए यहाँ पे मैंने बिल्कुल लाइट सा ब्राउन कलर लिया है। आप यहाँ पे ब्राउन कलर भी ले सकते हो और इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड कर सकते हो। अगर ऊपर मैं ब्राउन कलर ना लगाती तो आईलेट बीच से खाली खाली लगती है और अजीब सी लगती, तो इसलिए यहाँ पे मैंने ब्राउन कलर का यूज़ किया, थोड़ा सा स्मोकी लुक आए।
ब्राउन कलर को अच्छे तरीके से ब्लेंड करने के बाद हम यहाँ पे सिल्वर कलर लेंगे आईब्रो को हाईलाइट करने के लिए। तो अच्छे तरीके से हम आईब्रो को हाईलाइट करेंगे। आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है, हम बिल्कुल हल्का सा हाईलाइट करेंगे, मतलब ज़्यादा डार्क नहीं करने, वो बहुत ज़्यादा शार्प लुक हो जाता है, बहुत ज़्यादा गंदा लगता है। इसके बाद यहाँ पे इनर कॉर्नर को भी हाईलाइट करेंगे गोल्डन कलर से, और सेम इस साइज़ पे भी वैसे ही makeup करेंगे जैसे हमने इस साइज़ पे किया था। पहले ब्लैक कलर लेना है, अच्छे तरीके से ब्लेंड करना है। इसके ऊपर हम लगाएंगे गोल्डन कलर, जो शिमर कलर होता है, आपने अच्छे तरीके से लगा लेना है। आपके पास glitter हो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने glitter यूज़ किया, आपके पास शिमर कलर हो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। इसके बाद हमने यहाँ पे बिल्कुल ब्राउन कलर लिया है और जैसे इस साइज़ पे लिया था, और इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लिया। ब्लेंड करने के बाद हमने थोड़ा सा और थोड़ा सा डार्क कलर लिया था मैंने और इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दिया था। इसके बाद सिल्वर कलर लिया था, हाईलाइट किया था आईब्रो को, और आइज़ के नीचे भी हमने ब्लैक कलर लगाना है। और हम पहले मैंने एक लाइन सी ड्रॉ की थी बिल्कुल डार्क डार्क सी, और इसे स्मोकी लुक देने के लिए मैंने यहाँ पे एक और ब्रश का यूज़ किया था उसे अच्छे तरीके से ब्लेंड करने के लिए। यहाँ पे मैंने इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड किया था एक ब्रश की मदद से, जैसे आपके पास फ्लैट ब्रश हो अच्छे तरीके से इसे ब्लेंड कर लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे बेस बनाएंगे और इसके बाद बेस बनाने के लिए हम यहाँ पे डैब डैब करके इसे सेट कर लेंगे। अगर आपको बेस लगाना है या makeup वगैरह करना है क्रिएट, तो अपनी स्किन को पहले रेडी रखें उस चीज़ के लिए। आप दिन में पूरी मरतबा बारह ग्लास कंप्लीट करें। अगर आप makeup करना है आज के दिन, मतलब फंक्शन वगैरह कहीं पे जाना है, तो आप दिन के अंदर पूरे बारह ग्लास पिएँ तो आपकी स्किन रेडी रहेगी बेस के लिए। तो इसके बाद यहाँ पे मैंने फेक आई लैशेज़ भी लगा ली थी। इसके बाद कंटूरिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल लाइट सी कंटूर की है और अच्छे तरीके से यहाँ पे मैंने ब्लेंड कर लिया था। इसके बाद ब्लश लगाएंगे। आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है, अगर आपने कहीं पे भी कोई भी makeup लुक क्रिएट कर रहे हो कुछ भी, तो अपनी स्किन को उसके लिए रेडी रखना ज़रूरी होता है। अपनी स्किन रेडी नहीं होगी तो makeup को बिल्कुल ऊपर ऊपर से केकी केकी लगेगा। अगर आप मॉइस्चराइज़ भी यूज़ नहीं करते, आप प्राइमर भी यूज़ नहीं करते, तो अपनी स्किन को आप रेडी रखें कि आज makeup करना है। तो उस चीज़ के लिए आपको बारह ग्लास एक दिन के अंदर कंप्लीट करने होते हैं, वो पीने होते हैं ताकि आपकी स्किन भी ग्लो करे और बेस लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, इतनी ग्लो करने लग जाती है। इसके बाद ब्लश हम लगा लेंगे, यहाँ पे अच्छे तरीके से इसे सेट कर लेंगे ब्रश की मदद से। और इसके बाद हम यहाँ पे यूज़ करेंगे गोल्डन कलर का हाइलाइटर। ये मेरी ड्रेस के अंदर गोल्डन कलर का काम था, तो यहाँ पे मैंने गोल्डन कलर का हाइलाइटर लगाया है एक चीक पे, दूसरी चीक पे भी ऐसे लगाएंगे। और एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है, अगर आप नाइट फंक्शन कर में जा रहे हैं या फिर कोई भी लुक क्रिएट करें, अगर आप में रात में कोई फंक्शन है तो आपने थोड़ा सा डार्क रखना होगा। अगर दिन में कर रहे हैं तो फिर लाइट रख लें वो उसके हिसाब से, ठीक है। और हाइलाइटर दिन के अंदर कम बल्कि रात को थोड़ा सा ज़्यादा लगाएं ताकि शाइन शाइन लगे और प्यारा भी लगता है ऐसे। और ज़्यादा हाइलाइटर यूज़ ना करें, मेरी बात माने तो अपनी स्किन को भी इतना इतना रेडी कर लें कि वो ख़ुद ग्लो करना स्टार्ट कर दे। मतलब अपनी स्किन का ख्याल रखें ताकि makeup भी आपकी स्किन पे सूट करे, वरना आप ऊपर ऊपर से लगाए जाएंगे, अंदर से स्किन डैमेज होती रहेगी तो कोई फ़ायदा नहीं होना। अपनी स्किन को प्रॉपर रेडी रखें। इसके बाद यहाँ पे मैंने बिल्कुल लाइट सी lipstick ली थी और अच्छे तरीके से यहाँ पे मैंने ब्लेंड करके लगा दी थी। तो यहाँ पे आप लिप पेंट भी यूज़ कर सकते हो, lipstick भी यूज़ कर सकते हो, जो भी यूज़ करना है वो आपके ऊपर है कि आपने क्या यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैंने लिप पेंट यूज़ किया था। इसके बाद यहाँ पे मैंने करीब से पहले आपको दिखा देती हूँ तो ये कैसा लग रहा था, बहुत ज़बरदस्त लग रहा था ये makeup लुक। और इसके बाद यहाँ पे हम हेयर स्टाइल बनाएंगे। तो हेयर स्टाइल मैं ऑफ़ कैमरा ही बना लूँगी क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जानी थी, इस वजह से यहाँ पे मैंने ऑफ़ कैमरा ही <clears throat> हेयर स्टाइल बना लिया था। तो ये है मेरा फाइनल लुक। I hope आपको वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे ना तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। I hope आपको वीडियो अच्छी लगेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।